हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. Hope all are doing good. और आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कुछ kitchen organization and space saving ideas जो किचन को एक बहुत ही टाइडी एंड नीट सा लुक देगा और साथ ही बहुत ही Functional बनाएगा। और मेरे चैनल में बहुत सारे कंटेंट्स मैं शेयर करती हूँ related to home making tips, mommy routine, life in USA, बहुत सारे रेसिपीज़ और ट्रैवल वीडियोस, ऑर्गेनाइजेशन, Diys, ऐसे कंटेंट्स शेयर करती हूँ। So do visit my channel once and if you are liking the content, stay connected and share my videos. चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Kitchen is heart of the home. Kitchens are made for bringing families together. It acts as a meeting place and is the center of the house. It's where your day begins. So why not be little creative to organize your kitchen, which will also be functional. Tip number 1, using baskets, organizers और tray. तो किचन में ऑयल वगैरह स्टोर करने के लिए salt, spoons, mortar and pestle, तो ये सब चीज़ें रखने के लिए अगर हम एक ऑर्गेनाइज़र यूज़ करते हैं तो it will be very functional and very easy to use. तो ये मैंने एक बास्केट यूज़ किया है जिसको मैंने आइकिया से परचेज़ किया था। From long time I am using this. उसमें मैंने टिश्यू नीचे डाला है जस्ट इन केस, अ, तेल कुछ लीक होता है तो, और उसमें मैंने सारे ऑयल के बॉटल्स रखी है, एक छोटा सा मोटर पेस्टल रखा है और ये एक दूसरा बास्केट है जिसमें मैंने स्पून्स रखी है, सॉल्ट रखा है और घी का एक डब्बा छोटा सा रखा है। ऐसे organizers यूज़ करने से उनको एक डेडिकेटेड स्पॉट मिलता है और काउंटर टॉप भी बहुत ही नीट एंड क्लीन दिखता है and it's very easy to use. और यहाँ पे मैंने एक प्लेस मैट भी रखा है कुकिंग करते वक्त कुछ गर्म अगर काउंटर टॉप पे रखना है तो, और एक स्पून रेस्ट रखा है। क्लीन करना भी बहुत ही आसान है, जस्ट वो ऑर्गेनाइज़र को मूव करना है and you can clean the space quickly. Time भी बहुत सेव होता है। अगर हम नीचे प्लेटफॉर्म पे ही रखते हैं तो हर एक चीज़, हर एक बॉटल हटा के हमें क्लीन करना पड़ेगा, गिर सकता है, टूट सकता है। एंड उनको एक अगर डेडिकेटेड स्पॉट मिलेगा तो जहाँ से हम निकालेंगे अगेन वहाँ पे ही हम रखेंगे। और ये मैंने एक छोटी सी प्लास्टिक की डिब्बी रखी है जिसमें मैंने जो रबर बैंड्स है वो मैंने स्टोर करी है। जो भी वेजिटेबल्स के साथ रबर बैंड्स आते हैं उनको मैं वॉश करके इसमें मैंने स्टोर किया है। अगर कुछ भी हम पैकेट ओपन करते हैं तो क्विकली सील करना हो तो ये बहुत काम में आती है।
कार्डबोर्ड्स यूज़ करके ऐसे Diy organizers भी बना सकते हैं, so they also last long. Tip number two, keeping counter space empty as possible. तो अगर हम किचन में काउंटर स्पेस एम्प्टी रखते हैं तो we can make the most use of it और कोई भी काउंटर एरिया हम यूज़ कर सकते हैं। स्पेशली अगर किचन काउंटर एरिया छोटा है then this helps a lot और किचन काउंटर को एम्प्टी रखने से we can make the most use of it. तो यहाँ पे मैंने एक डिश ड्राइंग मैट यूज़ किया है, मैंने कोई भी डिश ड्राइंग रैक नहीं लिया है, यही सोच के कि अगर मैं रैक लेती तो ये जगह वो पूरा घेर लेता एंड ये जगह मैं किसी और चीज़ के लिए यूज़ नहीं कर सकती। यही सोच के मैंने अभी तक जो डिश ड्राइंग रैक है वो नहीं लिया। तो मैं यहाँ पे मिक्सर चला लेती हूँ, कभी चॉप्ड वेजीज़ जो है वो वॉश करके इसी पे रखती हूँ। तो डिशेस ड्राई करके मैं उनके जगह पे रखने के बाद ये जो स्पेस है पूरा अगेन एम्प्टी हो जाता है। अगर वो मैट गीला हो जाता है then I change it. और कॉर्नर में मैंने मेरा चॉपर और एक टोस्टर जो है वो रखा है, पूरा ये स्पेस मैंने एम्प्टी ही रखा है and it's quite helpful. I can use this area for other purpose as well. और सिंक के दूसरे तरफ जो काउंटर एरिया है उसको भी मैंने एम्प्टी रखा है, बस हीट मैट्स जो है वो मैंने दो रखी है जस्ट इन केस अगर मुझे कुछ गर्म चीज़ रखनी हो। और इस काउंटर पे मैंने जो एडेसिव शीट्स आती है वो लगाई है, इसका भी वीडियो मेरे चैनल में है in case you want to check. It's a long time now, जब हम इस घर में मूव हुए थे तब मैंने इसे लगाया था। ये एरिया जो है वो मैं मोस्टली चॉपिंग के लिए यूज़ करती हूँ, चाय वगैरह चलने के लिए या फिर कुछ आज ग्रॉसरीज रिफ़िल करनी है तो वो सब for everything I use this counter space. मेरे किचन में काउंटर स्पेस बहुत ही कम है तो I have kept it empty as possible. Tip number three, using right containers and jars for kitchen. तो ये मेरे किचन का पेंट्री एरिया है, यहीं पे मैक्सिमम जो ग्रॉसरीज़ है वो मैंने रखी है और उनको मैंने Organize करने के लिए ये जो ग्लास जार्स है वो यूज़ किया है। सो, ये सारे जार्स मैंने रीयूज़ करी है। किचन को, कैबिनेट्स को Organize करने के लिए मैंने स्पेशली कोई भी अलग से जार्स मैंने परचेज़ नहीं करी है। पास्ता सॉस के जो भी बॉटल्स है या फिर जो मैं बच्चों को मिल्क देती हूँ ओवल्टीन, उसके बॉटल्स ओवर द टाइम मैंने कलेक्ट करके और थोड़ा-थोड़ा मैंने इसे Organize किया है। इसका पूरा ऑर्गेनाइजेशन वीडियो भी मेरे चैनल में है in case you want to check. और ऐसे स्लीक और टॉल बॉटल्स मैंने यूज़ की है ताकि एक साथ बहुत सारे बॉटल्स फिट हो। तो एक रो में ऑलमोस्ट छः बॉटल फिट हुई है। ऐसे आप ऐसे तीन रोज़ बना सकते हो और नहीं तो फिर आप स्टैकेबल जो कंटेनर्स और जार्स है वैसे यूज़ कर सकते हो, उससे भी बहुत आप कम जगह पे बहुत सारा कुछ स्टोर कर सकते हो।
Tip number four, using corner space. तो किचन में जो भी कॉर्नर स्पेस होता है उसको हम एफिशिएंटली यूज़ कर सकते हैं according to the need and requirements of everyone. तो यहाँ पे जो फ्रिज और कुकटॉप है उसके बीच में थोड़ी सी जगह थी, तो उसके लिए मैंने एक फोर टियर ये जो ट्रॉली है वो मैंने परचेज़ किया था अमेज़ोन से। और इतना भी स्टर्डी ये नहीं है पर इतना ख़राब भी नहीं है, it's working fine from quite few months I have been using it. और उसमें ऐसे चार शेल्व्स है, तो उसमें मैंने ये जो स्नैक्स के जार्स है वो मैंने रखी है। और ये जार्स भी मैंने अमेज़ोन से परचेज़ की थी, सेट ऑफ सेवन। एकदम क्लियर जार्स है, एयर टाइट है, स्नैक्स वगैरह जो भी है वो सब मैं इसी में स्टोर करती हूँ। बच्चे भी इसे इजीली ग्रैब कर सकते हैं और बहुत सारा जो भी स्नैक आइटम है इसमें फ़िट हो जाता है, तो इसके लिए कैबिनेट्स में मुझे अलग से कोई जगह नहीं बनानी पड़ी and this saved a lot of space. और इसमें साइड में ऐसे हुक्स भी है अगर आपको कुछ हैंग करना हो। और ये बहुत ही डिफरेंट तरीके से यूज़ किया जा सकता है। इसमें स्पाइस बॉटल्स रख सकते हैं और या फिर जो छोटे-छोटे ग्लास और कटलरी आइटम्स है वो रख सकते हैं, या फिर जो भी एल्यूमिनियम फॉइल बटर पेपर्स है वो सब हम इसमें अरेंज करके रख सकते हैं as per your need. Tip number five, using drawer organizers. मेरे किचन में दो ही ड्रॉवर्स हैं, तो एक ड्रॉवर में मैंने जो सारे स्पैटुलास वगैरह है जो कुकिंग में यूज़ होती है वो रखा है और दूसरे ड्रॉवर में मैंने स्पाइसेस अरेंज की है। तो अगर हम ऐसे ड्रॉवर organizers का यूज़ करें तो बहुत ही हैंडी होता है, you can pick the things easily. और अगर हम बिना organizers के रखते हैं तो वो पूरा क्लटर हो जाता है। जब हमें कुकिंग करते वक्त कुछ चाहिए होता है, सामने ही होता है, फिर भी वो हमें दिखता नहीं है। तो ये मैंने एक ऑर्गेनाइज़र यूज़ किया है जो भी डेली और बहुत मैं फ्रीक्वेंटली यूज़ करती हूँ, उन स्पैटुलास को मैंने इसमें अरेंज की है। These organizers are very functional and helpful. आप चाहो तो ऐसे ही आजकल वो जो ड्रॉवर है उनको ऐसे डिवाइडर्स भी मिलते हैं, वो भी अटैच कर सकते हो, ऐसे दो तीन डिवाइडर्स, और वो सेक्शन क्रिएट करता है and then as per that you can arrange it. तो यहाँ पे इसमें बहुत सारी चीज़ें आ गई है। कुकर की जो विजिल्स है वो रखी है, बटर नाइफ्स रखी है, बड़े वाले स्पून्स रखे हैं, सब्जियाँ वगैरह मिक्स करने के लिए जो स्पैटुलास है वो रखी है, स्टील के दो मेरे पास स्ट्रॉ थे वो मैंने रखी है, जो मैं फ्रीक्वेंटली यूज़ करती हूँ वो मैंने इसमें रखा है। It's very easy to grab. और इसको मैंने बस ड्रॉवर में प्लेस कर दिया है। और जो ड्रॉवर का दूसरा साइड है उसमें मैंने जो रोटी का बेलन है और जो बड़े-बड़े करचियाँ है उनको मैंने रखी है। So this is how I have organized.
और इसी तरह स्पून्स वगैरह रखने के लिए आप एक स्पून होल्डर यूज़ कर सकते हो। ये एक पेन स्टैंड है, उसी को मैंने as a spoon holder use किया है। From quite some time I have been using this. हर बार सोचती हूँ कि मैं इसको चेंज करूँ बट then वो रह जाता है। But this is also good, it's solving my purpose. और इसमें तीन ऐसे सेक्शंस हैं, तो बड़े स्पून, छोटे स्पून्स और कुछ में मैंने सीज़र और एक पेन रखा है। और ये और एक बास्केट है जिसमें मैं फ्रूट्स रखती हूँ, तो नीचे मैं इसके एक टिश्यू पेपर रखूँगी और उस पर मैं जो डेली यूज़ के फ्रूट्स है वो रखती हूँ। तो इस बास्केट में मैं एक दो दिन के फ्रूट्स रखती हूँ, बाकी मैं फ्रिज में रखती हूँ। जैसे ही ये बास्केट एम्प्टी हो जाता है अगेन फ्रिज से निकाल के मैं इसमें रखती हूँ। अगर फ्रूट सामने रहे तो it reminds us that we have to eat them. और एकदम फ्रिज से ठंडा निकाल के खाया भी नहीं जाता और ऐसे कलरफुल अगर आप काउंटर टॉप पे ऊपर रखते हो तो दिखता भी अच्छा है। और सिंक में भी ऐसे छोटा सा एक सिंक होल्डर होना चाहिए जिसमें हम स्क्रब रख सके, उससे बहुत ही एक नीट लुक आएगा, उन स्क्रब्स को एक डेजिग्नेटेड स्पॉट मिलेगा and it is very useful. ऐसे लेज़ी सूजन्स भी यूज़ कर सकते हो। इसमें मैंने जो भी बॉटल्स वगैरह है वो मैंने रखी है। और आजकल तो इतने डिफरेंट डिफरेंट तरह के organizers हैं, एक अगर हम लेते हैं नेक्स्ट टाइम कुछ और दिखता है तो हमें लगता है यार ये तो ज़्यादा अच्छा है, बट ऐसे करके we can not end up buying everything, right. और ये और एक वुडन का जो लेज़ी सूजन है वो भी काफ़ी यूज़फुल है। उसमें ऐसे दो सेक्शंस है, नीचे और ऊपर। उसको मैंने वॉलमार्ट से लिया था। Tip number six, using wall space by adhesive hooks, magnets और पुश पिन्स। तो किचन में जो आ, मेरा कुक टॉप है उसके ऊपर जो चिमनी है उसमें मैंने ये मैग्नेटिक हुक्स जो है वो यूज़ की है। बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, it can hold a good amount of weight. और ये सेट ऑफ सिक्स में मैंने परचेज़ किया था। और इन मैग्नेटिक हुक्स को मैंने चिमनी में प्लेस किया है और इनमें मैंने जो टी स्ट्रेनर है, विस्कर है, छोटा सा एक ग्रेटर है और कास्ट आयरन तवा का जो स्किल सिलिकन का जो होल्डर है वो सब मैंने यहाँ पे हैंग किया है। तो उतना ही स्पेस ड्रॉवर में कम हुआ। अगर ये भी मैं ड्रॉवर में डंप करती then it will be overcrowded. और ये जो वॉल स्पेस है वहाँ पे मैंने पुश पिन्स यूज़ की है और उसमें मैंने जो मेजरिंग कप्स है, मैशर है, तड़का वाला छोटा सा पैन है और फुल्का बनाने का सेकती हूँ वो मैंने हैंग किया है। फ्रिज का जो साइड पार्ट है उसमें भी मैंने दो मैग्नेटिक हुक्स यूज़ की है। एक में मैंने जो बड़े बड़े स्ट्रेनर्स है, एक स्टील का है एक प्लास्टिक का, वो मैंने हैंग किया है। और दूसरे हुक में मैंने बच्चों का स्कूल कैलेंडर हैंग किया है और दूसरी तरफ उनका लंच मेनू है, so that I come to know. और ये कपड़ा जो मैं वेसल्स वगैरह ड्राई करती हूँ वो मैंने रखा है। और टिश्यू रोल्स के लिए भी अगर काउंटर स्पेस नहीं है तो आप ऐसे ऊपर जो आप हैंग करते हो वैसे organizers आप यूज़ कर सकते हो। ये बहुत ही मिनिमल प्राइस में डॉलर ट्री में या फिर वॉलमार्ट में मिल जाएंगे। यहाँ पे भी मैंने वॉल पे एक छोटा सा मेरा जो चॉपिंग बोर्ड है वो लगाया है। सेंटर में एक Diy मैंने बनाया था वो, और साइड में अगेन वन मोर स्ट्रेनर। सो ये मैग्नेटिक हुक्स बहुत ही काम में आती है and it's life long, like ये ऐसे नहीं है कि थोड़े दिन आप यूज़ करोगे तो ख़राब हो जाएगा। Tip number seven, spice organization. Indian cooking में हम बहुत सारा के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के spices यूज़ करते हैं और अगर spices को रखने के लिए, अरेंज करने के लिए एक डेडिकेटेड स्पॉट हो तो it will be very helpful. सारे ही spices मैंने इस ड्रॉवर में अरेंज की है। रिसेंटली मैंने इसका वीडियो शेयर किया है। ये ब्यूटीफुल से जो जार्स हैं मैंने अमेज़ोन से परचेज़ की है। बहुत डिफरेंट डिफरेंट तरीके के टाइप्स के साइजेस के जार्स मिलेंगे according to your need and requirement. तो सारे ही जो spices है वो इसी में है। इसमें आप जो मसाला है वो भी फिल करके रख सकते हो। So this is quite useful and handy and all at one place. Last but not the least, tip number eight, choosing right utensils for kitchen which will save more space. तो जो भी हम किचन में यूटेंसिल्स यूज़ करते हैं, अगर हम स्टैकेबल जो बर्तन है वैसे हम परचेज़ करें तो स्पेस हम काफ़ी बचा सकते हैं। अगर हर एक बर्तन को हमें अलग-अलग से रखना है then it is going to take a lot of space. तो जब भी हम परचेज़ करें, अगर वाइजली परचेज़ करें, स्टैकेबल स्पेशली बोल्स या बर्तन हम परचेज़ करें तो एक के अंदर एक हम अच्छे से स्टैक कर सकते हैं और एक ही प्लेस में हम बहुत सारे जो बर्तन हैं एक साथ रख सकते हैं। तो जैसे कि ये बाउल्स के जार सेट ऑफ थ्री, तो एक बड़ा एक छोटा और एक छोटा, तो एक ही में मैंने स्टैक किया है। ये एक बड़ा सा बोल है जो मैं जब भी मैं इडली डोसा बैटर बनाती हूँ इसी में मैं फर्मेंट करने रखती हूँ। इसमें हाफ़ करती हूँ और इससे छोटा और एक है तो इसमें हाफ़, ऐसे हाफ़ हाफ़ करके मैं अवन में रखती हूँ। और ये एक बड़ा सा बर्तन है, जब मैं अभी इंडिया गई थी तो मम्मी के पास से मैं ले आई। पूरी वगैरह तलने के लिए, आटा गूंदने के लिए ये काफ़ी अच्छा है। और ये मैं इसमें मैं पास्ता वगैरह जब बड़े क्वांटिटी में बॉईल करना है उसको यूज़ करती हूँ। और ये सारे एक के अंदर एक आ जाते हैं तो एक ही स्पॉट में इतने फिट हो जाते हैं। तो यही था आज का व्लॉग। होप करती हूँ आपको कुछ ना कुछ आइडियाज़ ज़रूर मिलेंगे। और अगर आपको मेरे चैनल के कंटेंट्स पसंद आ रहे हैं तो stay connected, consider subscribing. Every Tuesdays and Fridays I post videos. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay happy, stay connected. Thank you so much for watching. Take care and bye bye.
You can also follow me on Instagram, वहाँ पे भी मैं रील्स और पोस्ट अपलोड करती हूँ। इंस्टाग्राम जो मेरा हैंडल है यहाँ पे मैं नीचे मेंशन कर दूँगी। Will see you again.